इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप कोई भी एंड्रॉइड स्मार्टफोन यूज करते हैं और उस स्मार्टफोन में कोई भी Unknown number से call आता है, चाहे वो जिस नंबर को आपने वहां पे save करके नहीं रखा हुआ है उस नंबर से call आता है, कोई कंपनी का call आता है या कोई कंप्यूटराइज आपके पास call आता है, तो उस call को कैसे आप वहां पे ब्लॉक करके रख सकते हैं, जिससे फायदा ये होगा कि कोई भी Unknown number से call आएगा तो वो आपको पता तो चल जाएगा, पर वो बंदा आपको call नहीं कर पाएगा। सिर्फ आपके मोबाइल में जो भी कॉन्टेक्ट वहां पे save किया हुआ है वही कॉन्टेक्ट से आपके पास call रिसीव होगा। तो ये सेटिंग कैसे आपको अपने मोबाइल में इनेबल करना है वो मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं।
तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको क्या करना, आपके Android mobile में जो भी डायलर है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं इस डिवाइस में आपको गूगल डायलर देखने मिलेगा। अगर आपके डिवाइस में गूगल डायलर है तो सबसे पहले तो इसको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपको 3 डॉट वाले ऑप्शन में जाना है, then setting वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कॉलर आईडी एंड स्पैम वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद see caller and spam ID मिलेगा। अगर इस ऑप्शन को आप यहाँ पे ऑन कर देते हैं तो बिजनेस से रिलेटेड जो भी आइडेंटिफाई नंबर होगा उसको स्पैम में डालेगा। Then यहाँ पे फिल्टर वाला ऑप्शन मिलता है और उसमें भी कुछ ऐसे नंबर होते हैं जो वहाँ पे आपको आइडेंटिफाई स्पैम में देखने मिलते हैं, उसको भी यहाँ पे क्या करता है, फिल्टर करता है, then उसको यहाँ पे ब्लॉक करता है। अगर आप यहाँ से बैक होते हैं, बैक होने के बाद ब्लॉक नंबर वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पे जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे अननोन वाला ऑप्शन मिलता है जिसमें लिखा हुआ है block call from undefined caller. अब होता क्या कि कुछ ऐसे कॉलर होते हैं, कुछ ऐसे नंबर होते हैं जो आपको 10 डिजिट के देखने को नहीं मिलते हैं, कुछ प्राइवेट नंबर होते हैं, उसको यहाँ पे क्या करता है, उसको डिफाइन करता है, अनडिफाइंड करने के बाद उसको यहाँ पे ब्लॉक करता है। पर दोस्तों होता क्या है कि Unknown number से अगर कोई call आता है तो वो call फिर भी आपको यहाँ पे रिसीव होता है और इसमें सही तरीके से यहाँ पे फिल्टर नहीं होता है। जैसे मैंने यहाँ पे ऑन कर लिया, ऑन करने के बाद अगर मैंने यहाँ पे अपने कॉन्टेक्ट में उस नंबर को save करके नहीं रखा हुआ है और अगर उससे मैं यहाँ पे call करके आपको दिखाता हूँ तो जैसे आप देख सकते हैं अगर मैं यहाँ पे call करूंगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे call लगा लिया है। call लगाने के बाद इसमें call आएगा और आप यहाँ पे देखिएगा call यहाँ पे बंद नहीं होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Unknown number से यहाँ पे call आया है पर ये यहाँ पे ब्लॉक नहीं हो रहा है। तो चलिए बात करते हैं कि ये नंबर से अगर आपको call आता है तो इसको कैसे आपको ब्लॉक करना है। तो ब्लॉक करने के लिए दोस्तों आपको सिंपली क्या करना है, एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में देखने को मिलेगा, तो मैं आपको दिखा देता हूँ एप्लीकेशन का नाम क्या है। तो ये एप्लीकेशन आप यहाँ पे देखें कॉल्स ब्लैक लिस्ट के नाम से देखने को मिल जाएगा। या दोस्तों जैसे आप यहाँ पे जाते हैं प्ले स्टोर में तो देखिए ये कॉल ब्लैक लिस्ट के नाम से देखने मिलेगा। इसको आपको इंस्टॉल करके ओपन कर लेना। जैसे आप यहाँ पे ओपन कीजिएगा परमिशन मांगा जाएगा कॉल लॉग का, इसको आपको अलाउ करना है। कॉन्टैक्ट का यहाँ पे परमिशन को अलाउ करना है। Then यहाँ पे phone call वाला परमिशन को यहाँ पे अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस देखने मिलेगा। यहाँ पे call का भी ऑप्शन मिलता है और एसएमएस वाला भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप चाहे तो यहाँ पे call को भी ब्लॉक कर सकते हैं, एसएमएस को भी ब्लॉक कर सकते हैं।
Then उसके बाद आप क्या करें, 3 डॉट में जाए, 3 डॉट में जाना है, सेटिंग वाले ऑप्शन में जाए, then आपको ब्लॉकिंग वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कॉल वाला ऑप्शन यहाँ पे इनेबल किया रहेगा। अब आप यहाँ पे देखें प्राइवेट नंबर वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो अगर कोई प्राइवेट कंपनी से कॉल आता है या कंप्यूटराइज कोई कॉल आता है उसको ब्लॉक करना चाहते हैं तो डायरेक्ट इसको आपको यहाँ से ऑन कर लेना है। साथ में Unknown number वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। 10 डिजिट का कोई भी मोबाइल नंबर है उससे अगर कॉल आ रहा है जिसको आपने save करके नहीं रखा हुआ है उसको ब्लॉक करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसको ब्लॉक कर सकते हैं। ये दो ऑप्शन को आप इनेबल कर ले। बाकी ऑल कॉल का भी ऑप्शन यहाँ पे मिलता है और नीचे में आपको SMS वाला ऑप्शन मिलता है जिसमें Unknown number से कोई SMS आता है उसको ब्लॉक कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन देखने मिल जाता है। तो दो ऑप्शन को आप यहाँ पे ऑन कर ले और ऑन करने के बाद दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं उसी नंबर से फिर से अगर मैं यहाँ पे कॉल करूंगा तो क्या यहाँ पे शो होता है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, कॉल को लगा लेता हूँ। फिलहाल आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉल को लगा लिया है और लगाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या सुनने को मिलता है।
द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है, कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें। The number you have dialed is currently busy.
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे मैं यहाँ पे नंबर लगा रहा हूँ तो होता क्या है कि वो नंबर यहाँ पे बताया जा रहा है कि busy बताया जा रहा है और ये जो नंबर आपने यहाँ पे लगाया है, जो भी नंबर लगा है उसका आप अगर यहाँ पे देखें तो ब्लॉक लिस्ट में आपको यहाँ पे देखने मिलेगा। आप नोटिफिकेशन में यहाँ पे देख सकते हैं, ये नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे देखने मिलेगा, क्लिक करके आप नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप यहाँ पे Unknown number को यहाँ पे ब्लॉक कर सकते हैं और जो भी कॉन्टेक्ट आपके मोबाइल नंबर save किया हुआ है उस कॉन्टेक्ट का ही कॉल आपके मोबाइल नंबर में रिसीव होगा।